सबसे पहले बेकिंग करने से पहले आप अपना बेकिंग पॉडर और बेकिंग सोड़े की एक्सपाइरी को चेक करें हर बेकिट के पीछे उसकी एक्सपाइरी दी होती है तीन से चार महिने तक यह अच्छे से एक्टिवेट रहते हैं उसके बाद इनका एक्टिवेशन थोड़ा कम हो जाता है जिससे हमारे केक में या मफिन्स में पेस्ट्री में या हम कुछ भी बेकिंग करते हैं उसमें राइ thank you